ठीक है, आपको जहां पे फिल करना है। तो टू वर्ड आपको क्या लगता है क्या हो सकता है? मेरे हिसाब से तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो, ठीक है। मेरे हिसाब से क्या गाइस, ज्यादातर लोगों के हिसाब से वही है क्रोनो, ठीक है। बट गाइस अभी बहुत सारे लोग कहेंगे कि भाई हम तेरी बात क्यों माने, हमारे दिमाग में तो और कुछ चल रहा है, हम क्रिकेट फैन है, तो दो वर्ड्स तो भाई विराट कोहली भी हो सकता है एंड हमारे ऑलराउंडर जॉनी भैया भी हो सकते हैं। सो भाई लोग अभी मजाक काफी हो गया, अब मुद्दे की बात पे आते हैं, ठीक है। उससे पहले यार सब्सक्राइब कर लेना, अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, तो आपको वीडियो के नीचे एक रेड कलर का ऑप्शन दिख रहा होगा, बहुत ही प्यारा सा शांत सा, उसको प्रेस कर देना और हमारी फैमिली का एक मेंबर बन जाना। एंड साथ में उसके बगल में एक घंटे का भी ऑप्शन है, उसको ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, जिससे आप पे नोटिफिकेशन मेरे वीडियो डालने से पहले ही आ जाएगा, ठीक है। ट्राई करना गाइस। <laughs> ओके, बिल्कुल फ्री होता है गाइस, सब्सक्राइब एंड एक लाइक कर ही देना और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर देना। तो भाई लोग आपको एक करेक्टर देखने को मिला था अपने एडवांस सर्वर में, जिसका नाम था मिस्ट्री करेक्टर, और जिसकी शकल थी हमारा the legend Adam बाबा या एडम चचा या डीजे एडम, आप जो भी बोलो, ठीक है। तो मैंने आपको उस वीडियो में भी बोला था कि भाई ये कंफर्म नहीं है कि ये एडम है, क्योंकि अगर एडम देंगे तो भाई एडम तो गोल्ड में हमारा है, और गोल्ड तो भाई सब प्लेयर्स के पास होता है, तो सब प्लेयर परचेज कर लेंगे उसको। लेकिन गाइस मैंने वहां पे एक और लाइन बोली थी, क्या इसकी जगह कोई दूसरा करेक्टर आके ले लेगा, अभी गरेना क्या हाइप क्रिएट कर रहा है? तो 90% मुझे अभी लग रहा है यस, ये जो अपना मिस्ट्री करेक्टर है वही अपना रोनाल्डो है, वही अपना क्रोनो है। अब ऐसा कहोगे आप क्यों, क्यों ऐसा? देखो जब क्रोनो की बात चल रही थी तो वहां पे चल रहा था कि भाई उसकी स्पीड बहुत ज्यादा है, ठीक है, और जब आप इसको आलोक से कंपेयर करोगे तो आलोक भी अपनी जो पावर लगा के भागता है ना, इससे काफी पीछे रह जाता है अपने मिस्ट्री करेक्टर से, ठीक है। मैं आपको अभी एक छोटी सी क्लिप दिखाता हूं, आप वो देखो।
अरे कहना क्या चाहते हो?
सो भाई लोग मैं यहाँ पे कहना चाह रहा हूँ कि लेफ्ट वाला जो करेक्टर है ना वो अपना एलाइट एडम है या मिस्टीरियस करेक्टर, और जो अपना राइट में है वो आलोक है। दोनों एक साथ स्टार्ट किए थे, लेकिन आप देख सकते हो लेफ्ट वाला प्लेयर अब तक पहुंच गया वहां पे एंड राइट वाला आलोक अपनी स्किल जला के भी नहीं पहुंच पाया। ओके, तो मैं कहना यही चाह रहा हूं कि जो अपना लेफ्ट वाला करेक्टर था, जो एलाइट एडम था, वही क्रोनो है भाई, वही क्रिस्टियानो रोनाल्डो है, न्यू वाला करेक्टर। मैंने उस वीडियो में बोला था गरेना हाइप क्रिएट कर रही है, तो 90% मेरे को ऐसे ही लग रहा है अभी फ्री फायर वाले इसका फेस छुपा रहे हैं। ओके, मतलब इसको भी एडम की शक्ल दे दी है, बाद में जब ये अपनी गेम में आएगा तो इसको क्रिस्टियानो रोनाल्डो की शक्ल दे देंगे, समझे? जो अपना एलाइट एडम है वही क्रोनो है मेरे हिसाब से। और आपको क्या लग रहा है आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना, क्योंकि देखो इसकी स्किल इतनी ओपी है ना, अभी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। मतलब ये स्किल को ये एडम पे कैसे दे सकते बताओ। देखो ये है, ये शील्ड बनाएगा, ये आपको 500 एचपी एब्जॉर्ब करेगा फिर आपको गोलियां पड़ेंगी, मतलब जब आप इसके अंदर हो ना तो आपको गोलियां नहीं पड़ेंगी और इसमें से आप बाहर मार सकते हो। और साथ में आपकी स्पीड बढ़ जाएगी चालीस परसेंट ज्यादा, चालीस परसेंट समझ रहे हो। आलोक अपनी स्किल जला के भी आपको नहीं पकड़ सकता है। ओके एंड ये हाथ में अभी आप गन देख रहे हो जो अपनी न्यू गन आने वाली है ना, वेक्टर, वेक्टर देख रहे हो। ओके गाइस, तो अभी आप इसका गेम प्ले देख रहे हो अपने Chrono Character का, करोनो, कोरोना <laughs> मतलब क्रिस्टियानो रोनाल्डो नाम अलग दे दिया, जैसे अपना ऋतिक रोशन को जय दे दिया था। और गाइस अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाक से सब्सक्राइब कर लेना, फटाक से, ठीक है। अभी सब्सक्राइब कर लो एंड कमेंट बॉक्स में बताना आपको क्या लगता है जो मिस्टीरियस कैरेक्टर जो एलाइट एडम है वही क्रोनो है या ये अलग कैरेक्टर है। और गाइस एक टाइम पे जैसे अपना डीजे आलो गेम चेंजिंग वाला कैरेक्टर हुआ था, इसी तरह से अब क्रोनो गेम चेंजिंग कैरेक्टर होने वाला है, क्योंकि अपना आलोक स्किल यूज करके सोलह परसेंट स्पीड बढ़ाता है और वो इस अपनी स्किल यूज करके कितनी बढ़ाता है, चालीस परसेंट, ठीक है। एक तो आपकी स्पीड बढ़ाएगा, आपको पाँच सौ डैमेज कम जाने देगा, मतलब जो इसकी शील्ड बनती है वो एब्जॉर्ब कर लेगी पाँच सौ डैमेज, और ऊपर से आप अंदर से बाहर मार सकते हो, लेकिन बाहर वाला एनिमी आपको अंदर नहीं मार सकता है। ओके भाई लोग, अभी आपको एक और छोटी सी चेंज दिखेगा, देखना। अभी पहले जो अपना इमोट शॉट फेमस हुआ था, अभी भी मतलब इमोट शॉट जो फेमस हुआ था, अभी देखो इमोट करके बहुत ही आराम से उठ रहा है, देख रहे हो, ये चेंज है गाइस। यहाँ पे जब आप इमोट करके उठोगे तो हल्का सा धीरे सा उठ रहा है, शायद इससे इमोट शॉट बंद हो जाए, शायद ये एनिमेशन अलग सा कर दिया, आप देख सकते हो। एंड भाई लोग देखो, जो अपना करेक्टर था मिस्टीरियस कैरेक्टर एलाइट एडम आ सकता है, लेकिन बहुत कम चांस है। आपको पता ही है फ्री फायर वाले डायमंड खर्च करवाते हैं हर चीज में, मतलब समझ रहे हो ना। अगर एडम जैसा दिया तो एडम तो सब पे है भाई, मतलब सभी पे है, सभी पे है, तो उसको अपग्रेड कर लेंगे। ओके गाइस, तो दस परसेंट चांस मान सकते हो कि एलाइट एडम जैसा आ सकता है, लेकिन भाई लोग नाइन्टी परसेंट मेरे हिसाब से तो अभी भी नया करेक्टर क्रोनो ही आने वाला है, मतलब ठीक है, इसकी जगह क्रोनो लेने वाला है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। ओके एंड आपको क्या लगता है मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना, एंड साथ में इंस्टाग्राम की लिंक दी हुई है मैं डिस्क्रिप्शन, वहां पे जाके बताना, ठीक है, टैग करना, देखेंगे कितने भाई लोग सही प्रेडिक्ट करते हैं। ओके भाई लोग, जो सही करेगा गाइस सबसे पहले बताएगा, मैं उसको वीडियो में शाउट आउट दूंगा नेक्स्ट वाली में, ठीक है। एंड अभी आप देखो सामने प्लेयर आलोक है और हमारा है क्रोनो, मैंने उसको हेड मार दिया है। <laughs> यहाँ पे भी हार गया भाई साहब, वो मेरे मारेगा देखना, अभी उसने मेरे को रख दिया अभी, मतलब सभी आलोक आलोक आए हुए हैं भाई। ओके गाइस, तो इस वाले में हमने ले लिया ड्रैगन, सामने बंदा एक, और उसको मार दिया है। अभी यहाँ पे भाई ये आलोक क्या ही खेल रहा है, हर बार मार जाता है भाई, हर बार पिल जाता है। अलग अलग है क्या? ओके एक और बार आ गए गाइस हम आलोक के सामने, यहाँ पे हमने ड्रैगन का फटका मारा, लोल कर दिया है उसका गाइस। एंड यहाँ पे आलोक आएगा ओम लेके, वही वाला है भाई साहब, फिर चिपका दी इसने। ओके यहाँ पे क्रोनो यूज करना था, लेकिन यहाँ पे ग्लू वॉल लगा लगा के पेल दिया है इसको। ओके भाई लोग, अभी आप यहाँ पे देखना, एक सामने बंदा होगा जिसने क्रोनो यूज किया है, मतलब एलाइट एडम यूज किया है, जो भी बोलो आप।
अभी मैं उसको नहीं मार सकता हूँ। ओके देखो अभी मैं उसको नहीं मार सकता हूँ जब तक उसकी ये ऊपर की शील्ड नहीं फूटेगी। अब जैसे ही उसकी शील्ड जाएगी अब उसको डैमेज पड़ेगा, लेकिन उस टाइम के अंदर वो मेरे को वहां से मतलब अंदर से बाहर मार सकता था और डैमेज भी दिया था उसने, लेकिन जैसे ही उसकी शील्ड फूटी उसको हेड रख दिया है। और भाई लोग ये अपना नया वही है, आपको पता ही होगा वेक्टर गन, आपने इसका गेम प्ले देख ही लिया होगा, क्रोनो प्लस वेक्टर, ठीक है। तो अभी हम इस वाले गेम को कर लेते हैं Booyah जल्दी जल्दी से। कहाँ है एनिमी? लास्ट के दो एनिमी बचे हैं भाई, सब सोलह किल हो चुकी है। और ये अपना बरमूडा 2.0 है, पता नहीं इसको कौन से जन्म में फ्री फायर वाले अपने मेन गेम में डालेंगे। मैंने इस बार बरमूडा 2.0 की वीडियो नहीं डाली, इसीलिए नहीं डाली कि भाई साहब गरेना वाली धोखा दे देते हैं, देते ही नहीं है भाई, फिर हमसे पूछते हैं कि क्यों नहीं।